हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। मैं Banti Rawani B R classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज का जो हमारा लेक्चर है वो स्क्वायर एंड रूट का टॉपिक नंबर पाँच है और यह हमारा आज लास्ट वीडियो होगा स्क्वायर एंड रूट से। इसमें हम लोग सीखेंगे जो एक आपके एग्जाम्स में अगर स्क्वायर एंड रूट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो वो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज का लेक्चर में होगा। ऐसे क्वेश्चन है जो आपके स्क्वायर एंड रूट से अगर चैप्टर से अगर एग्जाम में पूछ रहे हैं क्वेश्चन, तो इन्हीं क्वेश्चन में से मैक्सिमम टाइम क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर हम लोग स्टार्ट करते हैं, एक एक करके क्वेश्चन सीखेंगे। और पहले हम लोग कुछ जो क्वेश्चंस लेंगे, ये सारे क्वेश्चंस जो हैं एग्जाम्स में पूछे हुए क्वेश्चंस हैं। एक भी क्वेश्चन जो है मेरा खुद का बनाया हुआ नहीं है, सारा क्वेश्चन आपका एग्जाम्स में पूछा हुआ है। तो और सारे <clears throat> क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से हम सीखेंगे, जैसे बाकी बाकी के वीडियोज़ में हम लोग देखे हैं तरीके को, और इसी तरह से आज भी कुछ नए तरीका मैं आप लोगों को दूंगा। चलिए आज का लेक्चर हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन जैसे आप देख रहे हैं, पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि 920 में कम से कम क्या जोड़े की योगफल एक पूर्ण वर्ग हो। मतलब 920 में हम क्या ऐड करेंगे कि वो एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। क्वेश्चन छोटा है, लेकिन आपको समझाने के लिए क्वेश्चन छोटा लिए। इसके बाद से हम थोड़े अच्छे क्वेश्चंस को सीखेंगे। चलिए देखते हैं क्या करना है इसमें। 920 में क्या करना है, क्या 920 में सबको एक एक करके जोड़ करके देखिए आप पहले। अगर हम जोड़ते हैं 31, ये क्या बन गया 951, 39, 959, 920, 41, 961, 920 प्लस 49, 969। बहुत लोगों को इसका आंसर देख के याद आ गया होगा, अगर उसको याद होगा तो, कि इसका आंसर क्या होगा 961, क्योंकि ये परफेक्ट स्क्वायर है 31 का। लेकिन अगर आपको ये याद नहीं है तो आप कैसे इसको पता करेंगे? तो हमने अपने लास्ट जो वीडियोस में सीखा है कि परफेक्ट स्क्वायर के लिए कुछ बातों को सीखा था। वो क्या थी कि परफेक्ट स्क्वायर अगर है नंबर तो यूनिट प्लेस में 2 3 7 8 ये नंबर नहीं होने चाहिए। 2 3 7 8 ये यूनिट प्लेस में नहीं होना चाहिए। दूसरा पॉइंट सीखे थे हम लोग, digit sum 1 4 7 9। कोई भी परफेक्ट स्क्वायर है तो उनका डिजिट का सम 1 4 7 9 इन्हीं चारों में से कुछ होता है। और last two digit हमेशा स्क्वायर के लास्ट में आना चाहिए, वही नंबर होना चाहिए, ये सीखे थे। और जीरो पेयर में होना चाहिए अगर यूनिट डिजिट में है, प्लेस में है तो। ये चीज़ बातों को हमने सीखा था, इसी को हम हेल्प से बाकी क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। ध्यान दीजिएगा, जैसे आप देख रहे हैं यूनिट डिजिट में किसी का भी दो तीन सात आठ नहीं है, तो ये काम तो हमको नहीं आया। अब देखते हैं हम डिजिट से हम देखते हैं। डिजिट से हम आप देखेंगे, और उससे पहले आप देखिए लास्ट का टू डिजिट नंबर, आप कोई भी अगर एक से लेकर पच्चीस तक स्क्वायर अगर आप यूज करते हैं तो फिफ्टी वन किसी के स्क्वायर के लास्ट में नहीं आता है, फिफ्टी नाइन भी किसी के स्क्वायर के लास्ट में नहीं होता। आपको बोले थे कि पच्चीस तक स्क्वायर याद कर लेने के लिए, ठीक है। और आप देखेंगे सिक्सटी वन और सिक्सटी नाइन ये दोनों आता है, ये तो उन्नीस का स्क्वायर हो गया तीन सौ इकसठ, उसमें भी आता है, और इकतीस का स्क्वायर है उसमें भी आता है नौ सौ इकसठ, और ये देखिए एक तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर होता है, वहाँ पे आता है। अब आपको इन दोनों में चूज़ करना है कि कौन सा आंसर है, तो डिजिट्स हमको यूज कीजिए आप। देखिए इसको अगर हम ऐड करते हैं तो नाइन टेन सिक्स सिक्सटीन, और सिक्सटीन को अगर हम सिंगल डिजिट में करेंगे तो क्या आएगा वन और सिक्स सेवन। उसी से इसको अगर हम देखते हैं कि नाइन नाइन एटीन और सिक्स ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर को अगर हम <clears throat> सिंगल डिजिट में चेंज करेंगे तो टू और फोर सिक्स, तो देखिए सिक्स आपका यहाँ पे मैच नहीं कर रहा है, तो आप बोल सकते हैं आंसर ये होगा। बाकी नंबर को आप डिजिट सम से भी देख लेंगे, ठीक है। चलिए आगे आगे क्वेश्चन को हम लोग समझते हैं और सीखते हैं इसी से पैटर्न से कि आपका क्वेश्चन कैसे कर पाएंगे, थोड़े नंबर को बड़ा लेकर के। चलिए चलिए दो सेकेंड क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं, पाँच लाख उनचास हज़ार एक सौ बासठ में कम से कम क्या घटाया जाए कि शेषफल एक पूर्ण वर्ग हो। इसमें से ऑप्शंस में से क्या हम उसमें माइनस कर देंगे कि वो एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। तो आप इसको पहले घटा के देखिए क्या आपका नंबर बनता है। अगर हम ट्वेंटी एट घटाते हैं यहाँ से तो क्या बन जाएगा ये five four nine one three four. Twenty eight घटाते हैं तो ये बन जाएगा। थर्टी सिक्स घटाते हैं तो क्या बन जाएगा <clears throat> twenty six, five four nine one two six, ठीक है। सिक्सटी टू घटाते हैं डबल जीरो बन जाएगा, तो five four nine one double zero. और एट्टी वन घटाते हैं इसमें तो क्या बन जाएगा five four nine zero eight one. ये सारे नंबर बन जाएंगे इस ऑप्शंस को अगर हम इसमें माइनस करते हैं तो। तो हमने क्या सीखा, इसको अगर हमको परफेक्ट स्क्वायर चेक करना है तो यूनिट प्लेस में आपका दो तीन सात आठ नहीं होना चाहिए, तो कहीं पे भी दो तीन सात आठ नहीं है। सेकंड ऑप्शन क्या डिजिट का सम चेक करेंगे। उससे पहले आप लास्ट का टू डिजिट चेक कर लीजिए, क्योंकि आपको एक से लेकर पच्चीस तक का स्क्वायर याद है। तो आप देखेंगे चौंतीस जो है किसी के स्क्वायर के लास्ट में नहीं आता, इसका मतलब ये आंसर होगा नहीं। छब्बीस आता है क्या, आता है? नहीं आता, छब्बीस भी नहीं आता, तो छब्बीस भी कट जाएगा। अब देखेंगे डबल जीरो, तो डबल जीरो बिल्कुल आता है और एटी वन भी आता है, ये दोनों में आंसर हो सकता है। लेकिन एक बात को यहाँ पर आपको समझना है, इन दोनों को अगर हम डिजिट सम से चेक करेंगे तो आंसर तो मिल जाएगा आपको। <clears throat> अगर हम इसको डिजिट सम से चेक करेंगे तो आंसर मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन एक यहाँ पे एक कंडीशन हम चेक करके देखते हैं क्या, कि अगर यहाँ पे डबल जीरो यूनिट प्लेस में है <clears throat> तो इसके बाद का जो नंबर है ये भी स्क्वायर के लास्ट में आना चाहिए। अगर यूनिट के प्लेस में ये दो नंबर जो जीरो है तो ये जीरो को अगर हम हटा देंगे तो ये नंबर भी आपके स्क्वायर के लास्ट में आना चाहिए। तो क्या 91 स्क्वायर में किसका आता है? तो नहीं आता, इसका मतलब ये आंसर होगा नहीं। <clears throat> तो आंसर कौन होगा ये? ऐसा क्यों बोलें कि अगर जीरो यहाँ पे है दो जीरो तो इसके बाद वाला नंबर भी स्क्वायर के लास्ट में आना चाहिए, ऐसा क्यों बोले? चलिए इसको हम एक एग्जाम्पल से आपको समझाते हैं। जैसे हम आपको कंडीशन के लिए यहाँ पे लिख लेते हैं, वह एक सौ, <clears throat> एक सौ बीस का स्क्वायर लिख लेते हैं, ठीक है। तो बोलेंगे एक सौ बीस का स्क्वायर क्या होगा, one four four double zero. Example के लिए हम ले लेते हैं टू टू जीरो का स्क्वायर, तो बाईस का स्क्वायर चार सौ चौरासी दो जीरो, यही होगा इसका स्क्वायर। तो आप देख सकते हैं कि जब हम दो गो नंबर अगर जीरो का यूनिट प्लेस में आ रहा है तो उसके बाद जो नंबर है वो भी आपका क्या स्क्वायर के लास्ट में आने वाला नंबर है। जैसे यहाँ पे जीरो लिए तो ये फोर्टी फोर तो स्क्वायर में आता है। तो बताइएगा इसको हम क्या लिख सकते हैं, एक सौ बीस का स्क्वायर को हम लिख सकते हैं क्या बारह इंटू दस का स्क्वायर। इसको हम लिख सकते हैं क्या बाईस इंटू दस का स्क्वायर। इसीलिए दस को अगर हम हटा देंगे तो ये भी तो एक परफेक्ट स्क्वायर होना चाहिए ना, क्योंकि स्क्वायर हो रहा है। इसके कारण हम जीरो जब भी यूनिट और सेकंड प्लेस में अगर जीरो आता है तो ये जीरो को हटाने के बाद भी आपका जो नंबर बचेगा वो लास्ट का टू डिजिट वो भी एक स्क्वायर में आना चाहिए। तो यहाँ तो 91 तो किसी का स्क्वायर होता नहीं है, जिसके कारण इस ऑप्शन को भी हम हटा सकते हैं लास्ट का टू डिजिट को देख करके। बाकी आप डिजिट्स हमसे कर लेंगे। तो आपका आंसर क्या होना चाहिए यहाँ पे, ये होना चाहिए ऑप्शन डी, मतलब कि आप 81 माइनस करेंगे तो आपका नंबर क्या बन जाएगा, परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। चलिए देखिए थर्ड क्वेश्चन जो हमारा है वो क्या बोल रहा है कि पाँच अंकों की वह बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जो पूर्ण वर्ग है। पाँच अंक की बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जो पूर्ण वर्ग, ऑप्शन आपके पास है। बिना ऑप्शंस का उसको बनाना होगा तो डिवाइड करते हैं ऐसे करके, पाँच को नाइन लिख देंगे और उसके बाद इसको हम डिवाइड करते हैं, लास्ट में जो रेस्ट बचता है वो रेस्ट को इसमें माइनस कर देते हैं, वो नंबर मिल जाता है। इसमें करेंगे आप ऐसे भी कर सकते हैं, कैलकुलेशन आपका तेज़ है तो, नहीं तो आपको समय लगेगा, उससे अच्छा क्या आप इसको यूज कीजिए। और जब ये वाला फेल हो जाएगा तब आप ऐसे कीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले हम देखते हैं कि यूनिट डिजिट में दो तीन सात आठ नहीं होना चाहिए, तो क्या दो तीन सात आठ है? यहाँ नौ है, यहाँ चार है, यहाँ तीन, हाँ ये है, तो ये तो ऑप्शन कट गया।
यहाँ छः है। चलिए एक ऑप्शन कट गया पहला से। डिजिट से हम देखेंगे कि डिजिट से हम एक चार सात नौ होगा तो वही परफेक्ट स्क्वायर होगा। और उसके बाद लास्ट टू डिजिट, तो पहले लास्ट टू डिजिट को देख लीजिए। लास्ट टू डिजिट में क्या नाइन्टी नाइन, तो नाइन्टी नाइन किसी के स्क्वायर में नहीं आता, कट गया। सिक्सटी फोर आता है, ये हो सकता है, और फिफ्टी सिक्स भी आता है, ये भी हो सकता है, सोलह के साथ दो सौ छप्पन। तो दो ऑप्शन मेरा कट गया, अब दो ऑप्शन मेरे पास बचा हुआ है। तो हम इसको डिजिट सम करके देख लेते हैं कि डिजिट सम में क्या हो, क्या दिखा है, किसमें आ रहा है, वन फोर सेवन नाइन किसमें आ रहा है। तो देखते हैं, अगर इसमें अगर हम देखते हैं नाइन नाइन काट दिए, सेवन सिक्स थर्टीन फोर सेवनटीन, सेवनटीन का डिजिट सम क्या होगा एट, तो देखिए एट आ रहा है, तो एट तो यहाँ नहीं है, मतलब ये भी ऑप्शन नहीं होगा। आपका आंसर कौन होगा, डी। इसको चेक कर लीजिए, नाइन नाइन कट गया, एट फाइव थर्टीन, थर्टीन और सिक्स नाइनटीन, नाइनटीन का डिजिट सम क्या होगा नौ और एक दस, और दस को क्या लिखेंगे वन, देखिए यहाँ पे वन है, आपका आंसर क्या हो गया डी। समझ गए होंगे इस बात को। अब हम नाइन नाइन को क्यों काट दे रहे हैं, क्योंकि नाइन नाइन का अगर हम सम करेंगे तो हमेशा आपको नाइन ही देगा, इसलिए हम इसको नाइन नाइन को क्या कर रहे हैं, इग्नोर कर दे रहे हैं। चलिए आप लोग अपना चौथा क्वेश्चन को देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर है कि छः अंकों की वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जो पूर्ण वर्ग है। छः अंकों की इस बार छोटी से छोटी संख्या बोला आप, लास्ट टाइम में बड़ी से बड़ी संख्या था। तो देख सकते हैं आपके पास ये ऑप्शंस दिया हुआ, ऑप्शंस दिया हुआ तो आप इसको यूज़ कीजिए। जब ये ट्रिक नहीं लगेगा तब आप वो बेसिक को कीजिएगा, ये बात को सीख लीजिए आप, इससे आपका बहुत सा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। आपको वो जो बेसिक है वो यूज़ बहुत कम करना पड़ेगा, ठीक है। ऐसा ऑप्शन आपके एग्जाम में सेट कर दिया रहता है कि आप उसको आइडिया लगा के कर सकते हैं। चलिए ध्यान दीजिएगा, पहले हम देखते हैं यूनिट डिजिट पे दो तीन सात आठ है क्या, यहाँ पे छः है, यहाँ पे चार है, यहाँ पे नौ है, यहाँ पे नौ है, नहीं है। पहला कंडीशन आपका फेल हो गया। और उसके बाद देखिए डिजिट्स हम देखिए, उससे पहले आप लास्ट टू डिजिट देख लीजिए, क्योंकि लास्ट टू डिजिट याद होगा आपको। सिक्सटी सिक्स किसी के स्क्वायर में नहीं आता है, फोर्टी नाइन आता है, एटी नाइन भी आता है, सत्रह का स्क्वायर दो सौ नवासी और तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर ये भी आता है। तीन ऑप्शन आपके पास बचा। आप डिजिट सम को यूज कीजिए, आप डिजिट सम, ठीक है। डिजिट सम में आप देखेंगे इसको अगर ऐड करते हैं तो नाइन थर्टीन एक फोर्टीन, और फोर्टीन को क्या लिखेगा आप, फाइव, तो फाइव तो नहीं आता है डिजिट सम करने पे, इसका मतलब ये गलत हो गया। यहाँ पे देखिए नाइन काट दीजिए, आठ चार बारह एक तेरह, तेरह को क्या लिखेंगे हम, फोर लिखेंगे, नौ हाँ तेरह, तेरह मतलब फोर, ये हो सकता है। आगे देख लीजिए, नाइन काट दीजिए, सिक्स सेवन एट, एट है नहीं यहाँ पे, एट है नहीं है, इसका मतलब आपका ऑप्शन क्या होगा, सी, डी हो गया गलत। ध्यान दीजिएगा इस क्या यहाँ पे बोलना चाहता हूँ कि आप इस कंडीशन से तो आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे इस कंडीशन से, और अगर कंडीशन आपका अगर सूट नहीं करता क्वेश्चंस में, अगर कुछ कुछ ऑप्शंस ऐसे रहते हैं जो आपके दो ऑप्शंस में कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं, तो आपको मैं अभी एक तरीका दूंगा, थोड़ी सी आपको मेहनत करना होगा, आपको याद रखना होगा। इसके बाद आप जो क्वेश्चंस होगा वो एकदम चुटकी में कर लेंगे। क्या याद रखना होगा समझिए बात को। जैसे कि अगर आपसे पूछता छः बड़ी से बड़ी संख्या वाला केस में कि छः अंकों की बड़ी संख्या, सात अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या, आठ अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या, चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या, तीन अंकों की, दो अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या, जो एक पूर्ण वर्ग है बड़ी से बड़ी संख्या के केस में। क्या बोला हम, क्या बोले कि बड़ी से बड़ी, बड़ी से बड़ी संख्या फाइंड करना हो आपको, बड़ी से बड़ी संख्या अगर फाइंड करना हो और एक पूर्ण वर्ग हो तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। जैसे हम लेते हैं आपको दो डिजिट से, दो अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या तीन चार पाँच छः सात आठ, इससे ज़्यादा तो एग्जाम में पूछेगा नहीं, ये तो मैक्सिमम ले लिया आपके लिए हम। तो देखिए आप ध्यान दीजिएगा, दो अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या तीन चार पाँच छः सात आठ, तो इसमें क्या देख रहे हैं कि कुछ नंबर इवन है, कुछ नंबर ऑड है, मतलब दो अंकों की संख्या ये इवन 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 इवन, ये ऑड ऑड ऑड। तो गाइज आपको अगर इवन नंबर में पूछेगा दो अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या बताइए जो पूर्ण वर्ग है, चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या बताइए जो पूर्ण वर्ग है, छः अंकों की बड़ी बड़ी संख्या बताइए जो पूर्ण वर्ग है, और आठ अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या बताइए जो पूर्ण वर्ग है, तो आपके लिए वो क्वेश्चन बहुत आसान दिया हुआ है, समझ लेना। जब आप वो ऑड में पूछेगा तब आपके लिए थोड़ा समस्या होगा और उसको आपको ये यूज करना होगा। लेकिन अगर आपको इसको, इसको भी यूज नहीं करना है तो कुछ बातों को याद रखना होगा, वो बातें भी हम बताता हूँ मैं आप लोगों को। चलिए ध्यान दीजिएगा, पहले इवन नंबर को लेते हैं। अगर इवन नंबर ने पूछा दो अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या जो पूर्ण वर्ग है, ध्यान दीजिएगा, तो हम बोलेंगे कि आपको दो नंबर का तो दो डिजिट का तो आपको स्क्वायर याद होगा, बोलेंगे 81, ठीक है। उससे पहले 81 जो आता है स्क्वायर है, बिल्कुल है, इसके बाद जो स्क्वायर आता हुआ आता है हंड्रेड, तीन डिजिट हो जाता है, तो आप दो नंबर का बता पाएंगे, चार का नहीं बता पाएंगे, छः का नहीं बता पाएंगे, आठ का नहीं बता पाएंगे। इसके लिए करना क्या है, इसके लिए एक बात को पहले समझिए। यहाँ पे जब भी हम किसी नंबर का रूट करते हैं तो वो उसका नंबर ऑफ डिजिट जो है वो डिपेंड करता है। जैसे हम यहाँ पे बोल दिए कि A B C D E F, यहाँ पे छः डिजिट है। अगर हमको मान लेते हैं कि ये नंबर है, ठीक है, बोल दिया कि इसका रूट बताओ, तो हमको डायरेक्ट रूट बताएंगे। उससे पहले अगर हमसे ये क्वेश्चन किया जाए कि ये नंबर का रूट जो है कितने डिजिट का होगा, तो आपको पहले नंबर ऑफ डिजिट पता करना है रूट में। तो क्या करेंगे, अगर आपका इवन नंबर में पूछा, इवन में रूट पूछेगा कितने डिजिट में होगा, तो करना है एन बाई टू, और ऑड में पूछेगा तो आपको करना है N plus one by two. इससे क्या आपको प्रॉफिट होगा अभी आप देखेंगे। जैसे मेरे पास बोला छः नंबर है, ठीक है, छः नंबर का अगर आपके पास बड़ी से बड़ी संख्या है उसका रूट अगर आप पता कर पाते तो कितना निकलेगा, एन बाई टू, मतलब छः बटे दो, मतलब तीन डिजिट में आपका स्क्वायर रूट निकलेगा, ठीक है। अगर आपको बोलेगा आठ नंबर है उसका बताओ स्क्वायर रूट कितना डिजिट में आएगा, तो क्या बोलेंगे, चार में आएगा। इसका फ़ायदा क्या होगा अभी आप देखिएगा। जैसे फॉर एग्जांपल हम बोलें कि दो नंबर का वो बड़ी से बड़ी संख्या बताइए जो एक स्क्वायर है, तो अगर वो इवन है तो उसको हम टू बाय वन लिखते हैं, टू बाई टू लिखते हैं सॉरी। इसका रिजल्ट कितना नंबर में आएगा, वन नंबर में आएगा। तो वन नंबर में आएगा, ये भी तो बड़ी से बड़ी संख्या होना चाहिए। तो एक डिजिट जो बड़ी से बड़ी संख्या होगा वो कौन है, नाइन। तो नाइन का आप स्क्वायर कर दीजिए, क्या आ गया, एटी वन। तो हम बोल दिए कि दो अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या क्या है, एटी वन। अब आपसे अगर पूछेगा कि चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या बताओ जो एक पूर्ण वर्ग हो, तो ये पूर्ण वर्ग चार अंक में पूर्ण वर्ग होगा, लेकिन इसका रूट कितना नंबर में निकलेगा, दो नंबर में। तो दो को नाइन ले लीजिए आप, नाइन ले लीजिए दो ठो, इसका स्क्वायर करना है तो कितना आएगा, नाइन एट जीरो वन। बोलिए कैसे हम जल्दी से इसका स्क्वायर कर दे रहे हैं। तो करना क्या है, जितना भी नाइन रहता है उसका अगर स्क्वायर करना होता है तो यहाँ पे दो नाइन है तो आप एक नाइन लीजिए, ठीक, एक जीरो ले लीजिए, और बाकी का जो नाइन को एट और वन में तोड़ दीजिए। जैसे अगर हम बोलेंगे कि अगर आपको छः अंकों का बड़ी से बड़ी संख्या बताए जो एक पूर्ण वर्ग है, तो छः अंक का एक परफेक्ट स्क्वायर है, तो उसका रूट कितना डिजिट में निकलेगा, तीन डिजिट में। तब तीन को नौ ले लीजिए, एक दो तीन, इसका स्क्वायर कर देंगे। तो क्या करना, तीन ठो नौ है तो दो को नौ लिखिए पहले आप, यहाँ जगह छोड़ दीजिए और दो को जीरो लिख लीजिए। अब यहाँ पे एट वन नाइन, एट और वन नाइन ऐसे लिख देना, तो इसका स्क्वायर हो गया। तो अब छः डिजिट का ये सबसे बड़ा नंबर है परफेक्ट स्क्वायर में, चार डिजिट का ये सबसे बड़ा नंबर है परफेक्ट स्क्वायर में, और दो डिजिट का ये सबसे बड़ा नंबर है परफेक्ट स्क्वायर में। अब आठ नंबर का हम देख लेते हैं, तो अगर आठ नंबर का परफेक्ट स्क्वायर है तो उसका रूट कितना में निकलेगा, चार डिजिट में निकलेगा। तो चार को नौ लिख लीजिए आप, एक दो तीन चार, इसका स्क्वायर करेंगे तो आप सीख गए होंगे। चार को नौ है तो आप नौ, तीन ठो नौ लिख लीजिए, एक दो तीन, एक प्लेस छोड़ दीजिए, फिर तीन ठो जीरो लिख लीजिए, और यहाँ पे एट और यहाँ पे वन नाइन। तो आप बोलेंगे कि एट डिजिट में जो सबसे बड़ा नंबर स्क्वायर में होगा वो क्या होगा, triple nine eight triple zero one. ये इवन के केस में आप सीख गए कि इवन के केस में अगर हमको निकालना है कि कितना भी हो, चार हो, छः हो, आठ हो, दस हो, दो हो, अगर नंबर ऑफ डिजिट में पूछेगा कि बताओ कि बड़ी से बड़ी संख्या जो परफेक्ट स्क्वायर होगा इवन के टर्म में, तो आप ऐसे करके डायरेक्ट निकाल लेंगे, आपको कुछ भी यूज नहीं करने का ज़रूरत नहीं है। लेकिन आपको वो ऑड नंबर में पूछेगा तब क्या करना है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा याद रखने की कोशिश कीजिए। ऑड में क्या करना है, जैसे ऑड में क्या आ गया, तीन डिजिट, पाँच डिजिट, सात डिजिट, इससे ज़्यादा आपसे एग्जाम में पूछेगा नहीं। तो सिंपल से अगर आप, आप अगर आपको जल्दी करना है तो कुछ याद रखा कीजिए। क्या याद रखना है, ध्यान दीजिए। अगर तीन डिजिट में अगर आपसे पूछा कि बताओ बड़ी से बड़ी संख्या जो पूर्ण वर्ग होगा, तो आपको याद रखना है कि माइनस करना थर्टी एट।
क्या याद रखना है? माइनस करना थर्टी एट। पाँच डिजिट में पूछेगा तो याद रखना है वन फोर थ्री, ये माइनस करना है। सेवन डिजिट में पूछेगा तो याद रखना है वन सेवन फाइव फाइव, ये माइनस करना है। तो माइनस करेंगे कहाँ पे? जैसे बोलेंगे ती, आपको तीन डिजिट का बड़ी से बड़ी संख्या होता क्या है, तो बोलिएगा नाइन नाइन नाइन, उसमें माइनस कर दीजिए थ्री एट, तो आंसर क्या आ गया? नाइन सिक्स वन। डायरेक्ट कर सकते हैं, इतना तो आप याद रख सकते हैं। अगर आप बोलेगा पाँच डिजिट का बताओ तो पाँच को नाइन लिख लीजिए, एक दो तीन चार पाँच, उसे माइनस क्या करेंगे? One forty three, one four three, answer क्या आ जाएगा? Six five eight nine nine. अगर आपसे पूछेगा सेवन डिजिट का बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगा, तो आप क्या करें, सेवन को नाइन लिख लेंगे, उसमें माइनस क्या करेंगे? One seven five five, minus कर दीजिए four four two eight nine nine nine. तो आपको अगर मेहनत से बचना है, समय बचाना है, तो प्लानिंग करना होगा। इवन और ऑड में इस प्रकार से आपके एग्जाम्स में अगर ये क्वेश्चंस आते हैं तो आप बहुत जल्दी से कर पाइएगा। सिर्फ आपको याद रखना है अड़तीस एक सौ तैंतालीस सत्रह पचपन, अड़तीस एक सौ तैंतालीस सत्रह पचपन। चलिए हम लोग कुछ और क्वेश्चंस करते हैं इसके डिफरेंट टाइप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 294 को किस छोटी से छोटी संख्या से गुना करें कि गुणनफल एक पूर्ण वर्ग हो। मतलब कि आपको बताना है कि 294 को किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। ये पूछ रहा है किससे इस मल्टीप्लाई करेंगे कि एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। करना क्या होता है ऐसे क्वेश्चंस में, 294 का फैक्टर कीजिए, 2 से लगाते हैं वन फोर सेवन, सेवन से लगाते हैं टू वन, फिर सेवन से लगाते हैं थ्री। तो आप क्या देख रहे हैं कि इसका जो फैक्टर निकला वो फैक्टर क्या निकला, टू सेवन सेवन थ्री। तो ये तो पेयर में है, ये तो परफेक्ट स्क्वायर देगा आपको, जो पेयर में नहीं है वही आपको परफेक्ट स्क्वायर नहीं देगा। मतलब यहाँ पे एक दो का और एक तीन का कमी है, तो मतलब एक दो और एक तीन, मतलब कितना ना कितना चाहिए आपको रिजल्ट, छः से मल्टीप्लाई करना होगा। तो आपका आंसर क्या होगा, सी। ऐसे क्वेश्चंस में आप क्या करेंगे, इसको फैक्टर करेंगे, जो नंबर पेयर में नहीं मिलेगा उससे मल्टीप्लाई कर दिया जाता है। क्लियर है? इसको आप डिवाइड भी कर सकते हैं जल्दी से अगर करना है तो। मल्टीप्लाई करने बोला तो आप डिवाइड कर दीजिए और जल्दी हो जाएगा। 294 को अगर हम इन सभी नंबर से डिवाइड करेंगे जिससे परफेक्ट स्क्वायर मिलेगा डिवाइड करने के बाद, वही नंबर को आपको आंसर लेना है। जैसे मान लेते हैं हम टू से इसको, टू से इसको अगर हम 294 को अगर हम टू से डिवाइड करते हैं तो क्या मिलेगा बताइए, वन फोर सेवन मिलेगा। तो ये एक परफेक्ट स्क्वायर है, बोलेंगे नहीं, इसका मतलब टू गलत हो गया। बोलेंगे 294 को अगर हम थ्री से डिवाइड करेंगे, थ्री से डिवाइड होगा क्या, हो जाएगा, कितना आ जाएगा, नाइन और एट, नाइन्टी एट। तो नाइन्टी एट परफेक्ट स्क्वायर है, बोलेंगे नहीं, तो इसका मतलब ये भी गलत हो जाएगा। 294 को अगर हम सिक्स से डिवाइड करते हैं तो आंसर क्या आएगा आपका, फोर्टी नाइन। तो देखिए एक परफेक्ट स्क्वायर है, मतलब इस नंबर से डिवाइड करने पर अगर परफेक्ट स्क्वायर मिलता है मतलब उसी नंबर को इंटू करना होगा। एक तरीका हो गया इस तरीका से, नहीं तो डिवाइड करने का ये तरीका हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं और सीखते हैं। नंबर पाँच है कि 1470 को किस छोटी से छोटी संख्या से भाग करें कि भागफल एक पूर्ण वर्ग हो। मतलब इस पर भाग करना है किसको, वन फोर सेवन जीरो को एक एक करके किससे भाग करेंगे कि आपका वो जो नंबर जो मिलेगा भागफल वो एक परफेक्ट स्क्वायर होगा। भाग भी आप कर सकते हैं, नहीं तो इसका फैक्टर कीजिए आप, फैक्टर ऐसे करेंगे, इसको अगर हम लगाते हैं सेवन से तो सेवन से लग जाएगा टू वन जीरो, फिर सेवन से लगाते हैं क्या मिल जाएगा थ्री जीरो, और, और इसको फैक्टर करेंगे तो सेवन तो देखिए परफेक्ट स्क्वायर मिल गया, ये तो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, इसको और अगर हम छोटा करते हैं तो थर्टी ही मिलेगा। जैसे टू से लगाएं तो फिफ्टीन, फिर थ्री से लगाएं तो फाइव, तो मतलब एक दो चाहिए, एक तीन चाहिए और एक पाँच चाहिए, मतलब पाँच या पंद्रह दूनी तीस। तो आपका आंसर क्या होगा तीस। तीस से डिवाइड करेंगे तो आपको एक परफेक्ट स्क्वायर देगा। ऐसे फैक्टर कर सकते हैं तो डिवाइड भी कर सकते हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन आप समझ गए होंगे। चलिए अपना नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, अलग टाइप पे। आइए अपना हम लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन आपका हो गया कि वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जो एक पूर्ण वर्ग है तथा 10, 12, 15, 18 में से प्रत्येक से पूर्णता विभक्त हो। मतलब कि एक परफेक्ट स्क्वायर होना चाहिए और वो 10, 12, 15, 18 से डिवाइड करना चाहिए। ऐसे क्वेश्चंस को करने का तरीका क्या होता है कि जो 10, 12, 15, 18 जो नंबर दिया हुआ है इसका एलसीएम लेते हैं। क्या लेते हैं, एलसीएम लेते हैं और डिवाइड कर देते हैं ऑप्शंस को। एक तरीका, नहीं तो फिर एलसीएम लेकर उसको मल्टीप्लाई करते रहेंगे एक से, दो से, तीन से, चार से, जब तक वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं बन जाता है। ये तरीका आप यूज कर सकते हैं एलसीएम लेकर के। लेकिन जब आप उसको एलसीएम लेकर के मल्टीप्लाई करेंगे ही डिवाइड कर सकते हैं, तो बिना एलसीएम लिए भी हम इसको क्यों नहीं हम डिवाइड करते हैं। कहने का मतलब है दस को हम क्या ले सकते हैं, पाँच गुना दो, बारह को क्या ले सकते हैं, तीन गुना चार, पंद्रह को क्या ले सकते हैं, तीन गुना पाँच, और अठारह क्या ले सकते हैं, नौ गुना दो। मतलब अगर ये जो भी अगर वो परफेक्ट स्क्वायर नंबर होगा तो इन सभी का फैक्टर होगा, मतलब इनसे वो डिवाइड होता होगा। तो सबसे पहले मेरा क्वेश्चन क्या है कि वह छोटे से छोटी संख्या जो एक पूर्ण वर्ग है। तो पहले ऑप्शंस में आप देखिए कौन सा परफेक्ट स्क्वायर है, तो आप देखेंगे 360 परफेक्ट स्क्वायर है, बोलेंगे नहीं, 400 है, 600 नहीं और 900 है। तो दो गो ऑप्शंस आपका कट गया क्योंकि ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं था। पहले यहीं पे क्वेश्चंस में आप दो गो ऑप्शंस को कम कर लिए। अब हम देखेंगे कि ये दोनों में से कौन इन सभी से डिवाइड होता है। तो देखिए आप देखिए सबसे पहले कि पाँच तो लेने से कोई फ़ायदा नहीं क्योंकि पाँच से दोनों डिवाइड होगा क्योंकि जीरो है यहाँ पे, इसको छोड़ दीजिए। दो से दोनों डिवाइड है क्योंकि यहाँ पे जीरो है। तीन से लेकर के देखते हैं, तीन का क्या होता है डिविजिबिलिटी रूल कि उस डिजिट का सम तीन के मल्टीप्लाई में आना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे फोर जीरो जीरो सम क्या होगा फोर, तो फोर तो थ्री से डिवाइड लगता नहीं है, मतलब ये आंसर होगा नहीं। तो आपका आंसर कौन होगा ये, तो आपका आंसर क्या हो गया 900। ठीक है गाइज, आज का जो हमारा लेक्चर है यहीं पे कंप्लीट होता है, स्क्वायर एंड रूट कंप्लीट हो गया है। अब हम अपने नए लेक्चर्स में, नए वीडियो में, नए कॉन्सेप्ट के साथ फिर से मिलेंगे। और आप लोग वीडियो को मैं कमेंट कीजिएगा कि आपको नेक्स्ट चैप्टर क्या पढ़ना है और वीडियो कैसा लगा आपको, ये सारे चीज़ आप कमेंट करेंगे ज़रूर। और वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए गाइस, ताकि मैं आपके लिए और भी वीडियो बना पाऊँ। आपके लाइक एंड सब्सक्राइब से मुझे मोटिवेशन मिलती है गाइस, तो अपना आप सपोर्ट बना के रखिए। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्लास में फिर से मिलते हैं। Thank you.